कटनी जबलपूर हाइवे में चक्का जाम किया जा रहा है पीर बाबा बाइपास समीब बड़ी संख्या में अधिवक्ता एकत्रित हुए हैं और चक्का जाम अंदोलन कर रहे हैं चक्का जाम के दोरान एंबुलेंस सहित इमजेंसी वहनों को निकलने की छूट दी जा रही है इसके अलावा अति आवश्यक कार्य से जाने वाले लोगों को भी कार्य बताने के बाद जाने दिया जा रहा है पीर बाबा बाइपास समीप अधिवक्ता कोर्ट के विखंडन के विरोध में जमकर नारेबाजी कर रहे है जिला अधिवक्ता संग अधियक शमित शुकला अधिवक्ता एवं पूर्व विधायक श्रीमती अलका जैन ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि बिना किसी बातचीत के बिना किसी सूचना के न्यायाले का विखंडन करना न्यायसिंगत नहीं है पीर बाबा बाइपास समीब चल रहे चकका जाम के दोरान सगक के दोनों और वहनों की लंबी कतारे लगी हुई है सुरक्षा की दृष्टी से कई थानों के थाना प्रभारी पुलिस बलके साथ मौजूद है जो नियालेयों का बिखंडन हो रहा है पहले तैसीलों में नियाले खोले गए इसके बाद जो भिजराओगड में ADJ कोट खोला गया उसके ब्रोद में लगबस दस दिवस्ते हमारे अधिवक्ता संके समस्त सदस जिसमें मैं भी सामिलूँ हम सब लोगों ने एक आंदोलन किया है और आंदोलन इसलिए भी आवस्त सकत है क्योंकि जब तक आंदोलन नहीं करो तो उपर वालों की कानों में जू नहीं रहेंगती पहले आप लोगों में सुना होगा कि जवलपुर हाई कोट का विखंडन होके भोपाल जा रहा था लेकिन जवलपुर के एड़ुकेट की एक तन यह कर दिखाया कि वह विखंडन नहीं हुआ और भोपाल हाई कोट नहीं जा पाया साका उसकी इसी तरह हम सब लोगों की कटनी में हम सब अधिवक्ता एक साथ हैं और इसका समर्तन करते हैं कि यह नियाला यह बाहर नहीं जाना चाहिए जो कि जितने भी यहाँ एड़ी जे कोट हैं डीजे मात्रेक होता है एड़ी जे कोट है और अधि उनका एक कब खंडन हुआ तो धीरे धीरे सबी कोटों का होता रहेगा और यहाँ के हमारे अधिवक्ता साथी जो इतने बरसों से यहाँ मैनत करते चले आ रहे हैं उनकी रोजी रोटी के लाले भी पड़ जाएंगे इसलिए मैं फूर तहा अधिवक्ता संग को अपनी ओर से समर्तन करती हूँ और मैं उपर तक मांग करूँगी मुख मंतरी जी स यहां करेंगे और यहां के प्रमारी के पास तक जाएंगे कि कम स्कम एडी जो कोटों का ने आ विखंडन ना करके कटनी मेंए स्तापद रहने थे क्योंकि बहुत दूरी नहीं कोई भी तैसीरों की हमेंसा कटनी में ने जय चलते रहे हैं कटनी में ही चलना चाहिए धन्नव जो तैक करेगी हम सब लोग उसका साथ देंगे अधिवक्ता यह तो जार बाइस से सभी जिला दिवक्ता संग के सभी सदस्तों अपने अपने कार्ब से विरात हैं हम लोगों की जो मांगें बहुत ही जाएज हैं हमारे जिला न्याले से एडी जो कोट का विखंडन किया गया जो कि हम जिला दिवक्ता संग के सभी सदस्तों को जिनांक 18-08-2022 को इस बात का पता चलता है कि हमाए कोट का विखंडन किया गया जबकि हमें सूचना देना चाहिए हमारी कोट हमसे अलग हो रही है इस बात की हमें जानकारी नहीं और ना दी गई प्रसासन के दौरा ना ही नया पालिका की दौरा यह हमारे लिए सबसे दुखत बात थी दूसरी तीसरी बात यह हैं कि हम लोग चाहते हैं कि स्रम नियाला कटनी में कुले काफी यहां फैक्टरियां हैं यहां पर रेलवे कोट खोली जाए और अत्रिक्त कमिशनर कोट का यहां आगमन हो जाए जिससे दस साल के अंदर लगवग लगवग चाहर कोटने कटनी जिला से अलग हो चुकी हैं जिसके लिए हम अधिवक्ता संग के सभी सबस लोग बहुत ही परसान हैं और इन सब बातों को लेकर के यहां आज रोट पर आकर के हम अपनी बात रख रहे हैं हमें कई दिनों से हो गए अपनी बात रखते किसी प्रकास दिने प्रसासन के दौरा हमारी कोई सुनुवाई नहीं हूँ इसी बात को लेकर आज हम सब्सक्राइब करोत रहे हैं कि एक भाजपा नेता के सारे पे सब किया जा रहा है किसी भाजपा नेता के हम लोग जिला दिवक्ता संग के लोग किसी सब्सक्राइब करा सकता है किसी भी करा सकता है हमारी मांगे वहाँ से चल रही है हमें उम्मीद है पूरी कि जल से जल यह पूरी होगा